हाँ तो दोस्तों अब हम लोग पढ़ते हैं sp3d प्रसंकरण यानी कि sp3d hybridization. ठीक है दोस्तों, तो चलिए देखते हैं sp3d hybridization क्या होता है। तो इसको समझने के लिए हम लोग लेंगे जनरल एग्जाम्पल जो है कि PCl5 का, PCl5 का। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले हम लोग को क्या करना है कि P का परमाणु संख्या आपको पता है कि P का परमाणु संख्या एटॉमिक नंबर क्या होता है 15, और जो कि इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो one S two two S two two P six three S two three P three होता है। ठीक है, तो इसका जब हम इलेक्ट्रॉन फिलिंग करेंगे, ठीक है, तो P का इलेक्ट्रॉन फिलिंग जब करेंगे तो होता है ये इसका थ्री एस, सब नहीं लिखेंगे दोस्तों, बहुत लंबा चौड़ा हो जाएगा, तो आपको जितना ज़रूरत है उतना ही लिखिए। तो हम लिखेंगे थ्री एस, थ्री पी और थ्री डी का। ठीक है, तो थ्री एस, तो थ्री एस, एस का दो ही इलेक्ट्रॉन होता है। ठीक है, पी में थ्री पी का लिखेंगे। ठीक है, तो ये हो गया, और थ्री डी, डी के पास फाइव डी जनरेटेड शेल होता है, तो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार और एक पाँच। ठीक है, अब इसमें हम लोग करते हैं इलेक्ट्रॉन का फिल। ठीक है, तो इसमें दो इलेक्ट्रॉन, ठीक है, देख रहे हैं थ्री एस में दो इलेक्ट्रॉन, थ्री पी में तीन इलेक्ट्रॉन। ठीक है, तो ये एक दो तीन और थ्री डी में नहीं है। ठीक है, इतना ही तक है। लेकिन जब एक्साइटेड स्टेट में जाएगा, उत्तेजित अवस्था, ये तो हमारा हो गया सामान्य अवस्था। जब उत्तेजित अवस्था में जाएगा तो ये हो जाएगा थ्री एस थ्री पी और ये हो गया हमारा थ्री डी, एक दो तीन चार और एक पाँच। ठीक है, तो ये आएगा हमारा ये एस का इलेक्ट्रॉन, ये एस का इलेक्ट्रॉन उठ के डी में चला जाएगा, तो ये अनपेयर्ड हो गया, ये पहले से ही अनपेयर्ड, इसमें तीन इलेक्ट्रॉन है और इसके पास एक इलेक्ट्रॉन और हो गया। ठीक है, तो ये मिल के बनाएगा sp3d। अब देखिए होता कैसे है। आप लोगों को पता है कि क्लोरीन के जो इलेक्ट्रॉन जो चाहिए पेयर करने के लिए वो एक चाहिए। ठीक है, तो जब ये ओवरलैपिंग करेगा, ओवरलैपिंग करता है तो बनाता है PCl5। तो ये हमारा पी हो गया सेंटर पे। इसका जो शेप जो बनाने का है वो बहुत क्रिटिकल हो जाता है, इसलिए मैं बनाऊंगा नहीं, मैं आपको ऐसे बता दे रहा हूँ कैसे इसका शेप बनेगा। ठीक है, ये इसका भी ये थ्री डी में होता है। ठीक है, तो पाँच इसमें क्लोरीन जुड़ जाता है और ये बनाता है ये पी सी एल फाइव। क्या बनाता है दोस्तों? पी सी एल फाइव बनाता है, ठीक है। तो ये देखिए इसको एस पी थ्री डी क्यों बोलते हैं, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन एस का है तो एस हो गया, तीन इलेक्ट्रॉन पी का है तो पी थ्री हो गया, और एक इलेक्ट्रॉन डी का है तो डी हो गया, तो ये बन मिलके बन गया एस पी थ्री डी। तो ऐसे हम लोग बनता है एस पी थ्री डी प्रसंकरण। प्रसंकरण क्यों बोलते हैं? क्योंकि जो ओवरलैपिंग करता है उस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं प्रसंकरण, ठीक है। तो ये मिलके बन गया एस पी थ्री डी प्रसंकरण, ठीक है। अब नेक्स्ट पढ़ते हैं हम लोग S P three D two, ठीक है। अब इसको हम लोग S P three D two क्यों बोलते हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। इसको समझने के लिए मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ एस एफ सिक्स का। किसका? S F six, S P, S P three D two प्रसंकरण, ठीक है। S F, S F six, S का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं तो पाते हैं कि होता है one one S two two S two two P six three S two three P four. दोस्तों इतना तो पता है कि एस का जो परमाणु संख्या वो होता है सोलह, ठीक है। तो इसमें हम लोग जब इलेक्ट्रॉन फिल करते हैं तो पाते हैं कि इसका लेते हैं जिसका ज़रूरत है, ठीक है। तो ये लेते हैं थ्री एस का, ठीक है। उसके बाद लेते हैं थ्री पी और उसके बाद थ्री डी ले लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन फिल कीजिए थ्री पी थ्री डी, ठीक है। अब देखिए क्या होता है, इलेक्ट्रॉन फिल करते हैं तो एस में दो इलेक्ट्रॉन है और पी में चार इलेक्ट्रॉन, तो एस में दो इलेक्ट्रॉन, पी में चार इलेक्ट्रॉन, एक दो तीन चार, ठीक है। जब एक्साइटेड स्टेट में होता है, मतलब जब एक्साइटेड स्टेट में जाता है तो ये तो है हमारा है जनरल स्टेट यानी सामान्य अवस्था है, और ये जब एक्साइटेड स्टेट में जाता है तो एक इस एस का उठ के डी में चला जाता है और एक ये जो पी का है ये भी डी में चला जाता है, ठीक है। तो देखिए एक्साइटेड स्टेट में कैसे जाता है, देखिए एक एस का, एक एस का उठ के जाता है डी में, और ये वाला पी का भी आ जाता है डी में। अब इसके पास भी तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, इसके पास दो है और इसके पास एक है, ठीक है। तो ए मिल के बनाता है एस एफ सिक्स, और एफ के पास ऑलरेडी एक इलेक्ट्रॉन चाहिए होता है ओवरलैपिंग के लिए, ठीक है। तो एस के पास कितने इलेक्ट्रॉन हो गए ओवरलैपिंग के लिए, छः, और फ्लोरीन कितना है, छः। ये मिल के बनाता है एस एफ सिक्स, ठीक है। इसका भी जो स्ट्रक्चर होता है काफ़ी क्रिटिकल हो जाता है, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे बनेगा, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। तो ये हमारा एस एफ सिक्स, ठीक है, ऐसे बनता है, ठीक है। अब इसको S P three D two प्रसंकरण क्यों बोलते हैं, क्योंकि देख रहे हैं एक एस का आता है तो एक एस हो गया, पी का तीन है, एक दो तीन, तो पी थ्री और डी का कितना है, दो है, तो डी टू, ठीक है। तो ये हमारा हो गया S P three D two प्रसंकरण। प्रसंकरण क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये प्रसंकरण, क्योंकि ये ऑर्बिटलों का पुनर्वितरण करके ओवरलैपिंग करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि प्रसंकरण क्या होता है, प्रसंकरण के प्रकार क्या होते हैं, और सारे प्रसंकरण आपको बता दिया मैं। तो दोस्तों I hope आप लोगों को बहुत अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। इसके बाद भी अगर किसी एग्जाम्पल लेकर आपको कोई कंफ्यूजन है तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, और अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि सभी अपडेट आपको मिलता रहे और आप लोग स्टडी करते रहें। Thank you.